तो हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो सारे? मेरा नाम है प्रतीक और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Autoshelter की एक नई video में। दोस्तों आज हमारे पास है Mahindra XUV700 का एक्स सेवन लग्जरी वेरिएंट। ये सबसे टॉप वेरिएंट है XUV700 का और आज इसी के बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। दोस्तों आप सभी को पता है कि XUV700 जो है वो बहुत ज़्यादा डिमांड में चल रही है और गाड़ी पे हमको जो है वो एक साल तक का वेटिंग पीरियड जो है वो देखने को मिलता है। ये सेवन सीटर वेरिएंट है गाड़ी का, मतलब ऑलमोस्ट टॉप वेरिएंट है तो सेवन सीटर ही होने वाला है। और ये जो गाड़ी है ये महिंद्रा के W six zero one global S U V platform पर बेस है और ये इंडिया की पहली गाड़ी है जिसमें हमको एलेक्सा बिल्ट इन मिल जाता है, जो कि बहुत ही बढ़िया बात हो जाती है। हाई स्ट्रेंथ स्टील का जो है वो यूज़ किया गया है Mahindra XUV700 में और ग्लोबल एनकैप रेटिंग में इस गाड़ी ने फाइव स्टार की बेहतरीन सेफ्टी रेटिंग भी स्कोर की है। गाड़ी के ऑल व्हील ड्राइव वेरिएंट के लिए हमको एक लाख तीस हज़ार रुपये जो है वो एक्स्ट्रा पे करने पड़ते हैं और इस गाड़ी पे हमको तीन साल तक अनलिमिटेड किलोमीटर्स की वारंटी पैकेज भी ऑफर की गई है महिंद्रा की तरफ से, जो कि एक बहुत ही बढ़िया बात है। गाड़ी की अगर हम सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो गाड़ी में हमको सेफ्टी के तौर पर A B S, seven airbags, electronic stability program, blind view monitor, passive keyless entry, tyre pressure monitoring system, reversing camera, speed sense door lock, ISOFIX child seat mount, traction control, vehicle dynamic control, hill hold control, hill descent control, roll over mitigation, electronic brake refill, brake disc wiping और सेकेंडरी कोलिजन माइटिगेशन, ऐसे सेफ्टी फीचर्स जो है वो हमको Mahindra XUV700 में देखने को मिल जाते हैं। इस गाड़ी के साथ हमको एड्रीनोक्स टेक्नोलॉजी भी मिलती है जिसमें हमको 60 प्लस कनेक्टेड कार फीचर्स मिल जाते हैं और इस वेरिएंट के साथ हमको इस एड्रीनोक्स सिस्टम का टू ईयर तक का फ्री सब्सक्रिप्शन जो है वो ऑफर किया गया है। ये भी एक बढ़िया बात हो जाती है। गाड़ी की सस्पेंशन सेटअप की बात करें तो गाड़ी में हमको सामने की तरफ मैकफर्सन के साथ स्टड इंडिपेंडेंट सस्पेंशन मिल जाते हैं और रियर व्हील में हमको मल्टी लिंक इंडिपेंडेंट सस्पेंशन मिल जाते हैं और इसके साथ हमको स्टेबलाइजर बार और एफ एस टी टेक्नोलॉजी भी मिल जाती है जो कि हमारी ड्राइविंग परफॉर्मेंस को इन्हेंस कर देती है। और इस गाड़ी के साथ हमें एडवांस ड्राइवर असिस्टेंट सिस्टम भी देखने को मिल जाती है जिसको ए डी एस भी कहा जाता है। शुरुआत कर रहे थे गाड़ी के की से। पीछे की तरफ हमें महिंद्रा का लोगो मिल जाता है और हमको फ्लिप की जो है वो ऑफर की गई है। बहुत ही प्रीमियम सी की हमको ऑफर की गई है। लॉक, अनलॉक और बूट ओपनिंग का जो बटन है वो हमको की पे मिल जाता है और बहुत ही प्रीमियम सी फील होती है की हाथ में। आप देख सकते हैं की का जो डिज़ाइन है। गाड़ी के अगर हम फ्रंट लुक को देखें तो सामने की तरफ हमें सैटिन क्रोम की ग्रिल ऑफर की गई है जिसमें हमको सिल्वर की स्ट्रिपिंग मिल जाती है जो कि बहुत ही बढ़िया लगती है। सेंटर में हमको महिंद्रा का नया लोगो मिल जाता है एसयूवी लाइनअप के लिए और नीचे की तरफ हमें जो है वो कैमरा मिल जाता है। बहुत ही बढ़िया लगता है गाड़ी का ओवरऑल फ्रंट लुक। और गाड़ी के अगर हम हेडलैम्प सेटअप की बात करें तो हेडलैम्प सेटअप में हमको एलईडी क्लियर व्यू हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, high beam assist, LED DRLs, LED sequential indicators, cornering lamps और ऑटो बूस्टर फंक्शन के साथ में, जो कि बहुत ही बढ़िया और बहुत ही एग्रेसिव भी लगते हैं। एलईडी में हमको इधर फॉग लैम्प मिल जाते हैं जो कि बहुत ही क्लियर विजन प्रोवाइड कराते हैं। और सामने के अगर हम बम्पर की बात करें तो सिल्वर कलर में हमको स्किड प्लेट मिल जाती है और बॉडी कलर्ड बम्पर ही हमको XUV700 में जो है वो मिल जाता है।
और चार वाइड एंगल कैमराज हमें मिल जाते हैं XUV700 में, जो कि हमको 360 डिग्री कैमरा व्यू प्रोवाइड कराते हैं। बात कर लेते हैं गाड़ी के साइड प्रोफाइल के बारे में। तो साइड प्रोफाइल भी बहुत ज़्यादा बोल्डर बनाई गई है। 4.7 मीटर के ओवरऑल लेंथ मिल जाती है, 1.7 मीटर की हाइट और 2000 केजी का कर्व वेट हमें मिल जाता है XUV700 का। गाड़ी के अगर हम व्हील्स को देखें तो इसमें हमको 18 इंचेस के डायमंड कट एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगते हैं और हमको चारों डिस्क ब्रेक्स इस गाड़ी में ऑफर किए गए हैं। छः कलर ऑप्शन हमको Mahindra XUV700 में अवेलेबल है और आप ये ब्लू कलर देख रहे हैं। और ये रहे गाड़ी के इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और फोल्डेबल ORVMs कैमरा के साथ में नीचे की तरफ हमको कैमरा मिल जाता है और टर्न इंडिकेटर्स भी हमको ORVMs में देखने को मिल जाते हैं। और हमको विंडो के नीचे जो है वो क्रोम की स्ट्रिपिंग देखने को मिल जाती है, जो कि बहुत ही प्रीमियम लगती है और ये पूरी एंड तक जाती है, जिससे गाड़ी की लुक बहुत ज़्यादा एनहेंस हो जाती है। और हमें पीछे की तरफ जो है वो एड्रीनॉक्स की बैजिंग देखने को मिलती है। गाड़ी के ADS system में हमें adaptive cruise controls, smart pilot assist, forward collision warning, auto emergency braking, lane departure warning, lane keep assist, traffic signal recognition, ये सब हमको मिल जाता है, जो कि बहुत ही बढ़िया सेफ्टी फीचर्स महिंद्रा की तरफ से प्रोवाइड कराए गए हैं। और ये रहा गाड़ी का रियर व्हील, जो कि बहुत ही प्रीमियम लगता है। और इस गाड़ी में हमको 60 लीटर्स की बड़ी सी फ्यूल टैंक मिलती है। पेट्रोल और डीजल हमको दोनों ही फ्यूल ऑप्शन इसमें अवेलेबल है, मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ में। और गाड़ी में हमको जो है वो ऊपर की तरफ हमको बहुत ही ज़्यादा sturdy roof rails, shark fin antenna और हमारी प्यारी सी पैनोरामिक सनरूफ जो है वो देखने को मिल जाती है। और दोस्तों ये कुछ आप देख रहे हैं XUV700 की रियर प्रोफाइल, जो कि बहुत ही बोल्डर नज़र आती है। और इसमें हमको फाइबर का टेलगेट ऑफर किया गया है डिज़ाइन के हिसाब से, जो कि बहुत ही अट्रैक्टिव नज़र आता है। और ये रहे गाड़ी के arrow head LED tail lamps, इसमें भी हमको सिक्वेंशियल इंडिकेटर्स, रिवर्स लाइट और ब्रेक लाइट ये सब मिल जाता है। और इस साइड से भी थोड़े बहुत विजिबल होते हैं, जो कि बहुत ही बढ़िया लगते हैं। पीछे की तरफ हमें वाइपर, वॉशर और डिफॉगर ऑफर किया गया है। उसके ऊपर हमें हाई माउंट स्टॉप लाइट मिल जाती है और स्पॉइलर मिल जाता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा स्पोर्टी नज़र आता है। बहुत ही हैवी हैवी सी फील होती है हमको गाड़ी। और यहाँ पे हमको XUV700 की बैजिंग और AX7 luxury variant की बैजिंग देखने को मिलती है। नीचे हमको रिफ्लेक्टर्स और सिल्वर में स्किड प्लेट देखने को मिलती है और पीछे हमें पार्किंग सेंसर्स और रिवर्स कैमरा भी देखने को मिल जाता है। और इस गाड़ी में हमें 200 मिलीमीटर का बड़ा सा ग्राउंड क्लियरेंस भी मिल जाता है, जो कि ऑफ रोडिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा सफिशिएंट हो जाता है। तो भाई ये रहे गाड़ी के स्मार्ट डोर हैंडल, जो कि बहुत ही प्रीमियम लगते हैं। गाड़ी के अगर हम फ्रंट डोर पैटर्न की बात करें तो बहुत ही बढ़िया सी वुडन फिनिश हमको देखने को मिलती है। One touch driver side window मिल जाती है, स्मार्ट क्लोज टेक्नोलॉजी मिल जाती है। और ये रहे कुछ पावर विंडोज़ और ORVMs के कंट्रोल्स। और ये जो हमको ऊपर की तरफ मेमोरी फंक्शंस के कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं, यहाँ से हम गाड़ी की सीट को एडजस्ट कर सकते हैं। Six way power adjustable driver seat हमको मिल जाती है, जो कि बहुत ही बढ़िया फंक्शन है। और ये रहा सिल्वर में गाड़ी का डोर हैंडल, जो कि बहुत ही बढ़िया लगता है। और नीचे की तरफ हमें बॉटल होल्डर और एक छोटा सा लैम्प देखने को मिल जाता है। तो अब चलते हैं वही गाड़ी के इंटीरियर में। बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम इंटीरियर हमको ऑफर किया गया है। बहुत ही प्रीमियम फील आता है गाड़ी में बैठने में भी। पहले तो मैं गाड़ी को स्टार्ट कर लेता हूँ।
और ये भाई हमारी गाड़ी जो है वो स्टार्ट हो गई है। बहुत ही प्रीमियम स्टीयरिंग व्हील हमको ऑफर किया गया है। दोनों ही साइड में हमको बहुत ज़्यादा कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं, जिसमें हमको क्रूज कंट्रोल्स और मेडे के कंट्रोल्स वगैरह देखने को मिलते हैं, जो कि बहुत ही भरा भरा सा लगता है स्टीयरिंग। लेफ्ट साइड में हमको वाइपर्स के कंट्रोल्स और राइट साइड में हमको हेडलैम्प्स के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। हॉर्न भी आप सुन सकते हैं गाड़ी का। नीचे की तरफ हमें सिल्वर की फिनिश मिलती है, टिल्ट और टेलीस्कोपिक एडजस्ट से हमको स्टीयरिंग मिलता है। और भाई ये रहा गाड़ी का बड़ा सा ten point twenty five inches का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जिसमें आपको tyre direction, time, gear shifting, fuel level, digital speed, driver information, vehicle information, tyre temperature, ये सब देखने को मिल जाता है। और भाई ये रही गाड़ी के 10.25 इंचेस की बड़ी सी इंफोटेनमेंट सिस्टम, जो कि बहुत ही प्रीमियम लगती है। टच वगैरह भी बहुत ज़्यादा स्मूथ हमको इसमें देखने को मिलता है। और इस इंफोटेनमेंट सिस्टम में हमको navigation, Adrenox connected sixty plus car features, Alexa, auto Android and Apple CarPlay, calendar, FM radio, Zomato और वेदर अपडेट्स वगैरह भी देखने को मिल जाते हैं। आप देख सकते हैं गाड़ी के इंफोटेनमेंट सिस्टम को, गाड़ी की सारी इन्फॉर्मेशन हमको इसमें देखने को मिल जाती है। मेन्यू भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया रखा गया है और यूआई भी बहुत ही ज़्यादा स्मूथ रखी गई है। और इस इंफोटेनमेंट सिस्टम में हमको सोनी के 12 स्पीकर्स की सराउंड साउंड सिस्टम ऑफर की गई है, जो कि बहुत ही बढ़िया इमर्सिव साउंड इफेक्ट भी क्रिएट करती है। इसको पहले बंद कर लेते हैं। और ये रही भाई गाड़ी के एसी वेंट्स और उसके नीचे हमें dual zone automatic climate control मिल जाता है, बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम कंट्रोल्स के साथ में। और उसके नीचे हमें हेजर लैम्प्स के और पैसेंजर साइड एयरबैग्स के वगैरह बटन जो है वो देखने को मिल जाते हैं। ये automatic variant XUV700 का वायरलेस चार्जर भी आपको मिल जाता है। और ये रहे इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक और उसके पीछे आपको ऑटो होल्ड का भी बटन मिल जाता है। ये रहे कुछ मीडिया के कंट्रोल्स और उसके साइड में हमें जो है वो कप होल्डर्स वगैरह मिल जाते हैं। और ये जो है एडजस्टेबल आर्मरेस्ट आपको मिल जाता है इस वेरिएंट में, बहुत ही प्रीमियम लगता है। और उसके नीचे हमें जो है वो थोड़ी बहुत जो है स्टोरेज स्पेस मिल जाती है, आप देख सकते हैं। आप इधर कुछ छोटा मोटा स्टोर कर सकते हैं। ब्लैक और बेज की फिनिश में हमको इंटीरियर देखने को मिल जाता है। डैशबोर्ड भी आप देख सकते हैं, सिल्वर की फिनिश दी गई है डैशबोर्ड पर, जो कि बहुत ज़्यादा प्रीमियम नज़र आती है। गाड़ी में हमको जिप, जैप, जूम और कस्टम से चार मोड्स ऑफर किए गए हैं। और ये रहा गाड़ी का ऑटो डिमिंग आईआरवीएम, जो कि बहुत ही प्रीमियम लगता है। और ऊपर की तरफ हमें पैनोरामिक सनरूफ के कंट्रोल्स मिल जाते हैं और रूफ लैम्प का जो सेटअप है वो भी हमको वहाँ पे मिल जाता है। एलईडी में हमको रूफ लैम्प्स मिल जाते हैं और यहाँ पे हमको सनग्लास होल्डर भी मिल जाता है। देख सकते हैं आप, बहुत ही सॉफ्ट ओपनिंग के साथ आता है। और उधर ही हमको जो है वो उसके कंट्रोल्स वगैरह मिल जाते हैं रूफ लैम्प्स के। को पैसेंजर साइड में हमें वैनिटी मिल जाती है मिरर के साथ में, आप देख सकते हैं। और ड्राइवर साइड में हमको जो है वो नॉर्मल सी वैनिटी ऑफर की गई है, इसमें हमको मिरर नहीं मिलता है, सिर्फ टिकट होल्डर हमको इसमें मिल जाता है। यहाँ पे ऊपर भी हमको जो है वो स्पीकर्स ऑफर किए गए हैं, यहाँ पे हमको ग्रैब हैंडल्स मिल जाते हैं। और आप देख सकते हैं गाड़ी का इंटीरियर, सीट्स वगैरह भी बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल बनाई गई है, मटेरियल भी बहुत ज़्यादा अच्छे से यूज़ किया गया है। और स्टीयरिंग के राइट साइड में हमको हेडलैम्प एडजस्टर और हिल डिसेंट कंट्रोल्स के वगैरह बटन जो है वो देखने को मिल जाते हैं। इस गाड़ी में हमको ड्राइवर ड्राउजनेस डिटेक्शन का भी फीचर मिलता है, जो कि बहुत ही बढ़िया है हमारी ड्राइविंग सेफ्टी के हिसाब से। और ये रहा कुछ गाड़ी का सेकंड डोर पैटर्न, आप देख सकते हैं वुडन की फिनिश आपको मिल जाती है, बहुत ही बढ़िया सा पैटर्न हमको दिया गया है।
ओवरऑल लुक बहुत ही बढ़िया निकल कर आती है गाड़ी की भी और डोर्स की भी। यहाँ पे हमको पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स मिल जाते हैं और वुडन फिनिश जो बहुत ज़्यादा स्मूथ से बनाई गई है। और ये रही गाड़ी की सेकंड रो। अब हम अंदर बैठ के देखते हैं। तो भाई गाड़ी की जो सीट्स है वो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल बनाई गई है और लेग रूम भी बहुत ज़्यादा सफिशिएंट हमको एक्स यू वी सेवन डबल में देखने को मिलता है। थाई सपोर्ट भी बहुत ही बढ़िया है सीट्स का और ओवरऑल बहुत ही बढ़िया लग रहा है। यहाँ पे हमको एसी वेंट्स और एक यूएसबी चार्जर और ट्वेल्व वोल्ट का नॉर्मल चार्जिंग पोर्ट भी हमको इधर मिल जाता है, जो कि बहुत ही बढ़िया बात हो जाती है। हमको इसमें दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं और सेंटर में हमको आर्म रेस्ट भी मिल जाता है। फिलहाल ये हम निकाल नहीं सकते, लेकिन आर्म रेस्ट भी हमको सेंटर में मिल जाता है। और ये रहा कुछ साइड डोर का पैटर्न। और ये जो सनरूफ है 95% तक रूफ को कवर करती है। यहाँ पे हमको ग्रैब हैंडल्स मिल जाते हैं, जो कि बहुत ही बढ़िया है। और यहाँ पे हमको एलईडी रूफ लैम्प्स मिल जाते हैं एकदम अलग से पैटर्न के साथ में, जो कि बहुत ही यूनिक लगते हैं। और पीछे से कुछ ऐसा लगता है डैशबोर्ड का व्यू, जो कि बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगता है और कलर कॉन्ट्रास्ट भी बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं। तो अब चलते हैं गाड़ी की थर्ड रो में। गाड़ी के सेकंड रो में हमको sixty forty folding one touch tumble second row seats मिल जाती है रिक्लाइनिंग फंक्शन के साथ में। आप देख सकते हैं एक बार टच करने पे ये सीट जो है वो पूरी फोल्ड हो जाती है। तो चलिए भाई अब हम बैठ के देखते हैं गाड़ी के थर्ड रो में कैसा रहता है हमारा एक्सपीरियंस। तो भाई अगर मैं स्पेस की बात करूँ तो स्पेस इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन मैं थोड़ा ठीक ठाक कंफर्टेबल यहाँ पे बैठ पा रहा हूँ। आप देख सकते हैं लेग रूम थोड़ी कम है, लेकिन इतनी मेरे लिए सफिशिएंट है। पीछे भी हमको एसी वेंट्स मिल जाते हैं और smart clean zone inbuilt air purifier भी हमको मिल जाता है। ट्वेल्व वाट का हमको नॉर्मल चार्जिंग पोर्ट भी मिल जाता है। ग्लास होल्डर्स मिल जाते हैं पीछे की तरफ, जो कि बहुत ही बढ़िया बात है। ऊपर हमें स्पीकर्स और ग्रैब हैंडल्स की प्लेसमेंट मिल जाती है, आप देख सकते हैं। और पीछे से ओवरऑल एसी लगती है गाड़ी की लुक, जो कि बहुत ही प्रीमियम सी नज़र आती है। फोल्डेबल थर्ड रो सीट्स हमको मिल जाती है, जिसके हेल्प से हम बूट स्पेस भी इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं गाड़ी के बूट स्पेस के बारे में। अगर हम की का बटन जो वो दबा के रखते हैं तो बूट ओपन हो जाती है। हम बूट को ओपन कर रहे हैं। बहुत ही हैवी सा डोर है भाई XUV700 का। और आप देख सकते हैं यहाँ पे हमको जो है वो 90 लीटर्स की बूट स्पेस मिल जाती है। और अगर हम सीट्स को फोल्ड करते हैं तो बहुत ही बड़ी बूट स्पेस हमको इधर मिल जाती है। फिफ्टी फिफ्टी फोल्डिंग फंक्शन के साथ हमको थर्ड रो सीट्स ऑफर की गई है और उसके नीचे हमको जो है वो टूल किट वगैरह मिल जाती है। स्पेयर व्हील हमको नीचे की तरफ मिल जाता है लगा हुआ, क्योंकि इधर स्पेयर व्हील के लिए जो है वो जगह नहीं बचती है सेवन सीटर वेरिएंट में। तो अब हम डोर को जो है वो बंद कर लेते हैं। फाइबर का टेलगेट ऐसा लगता नहीं है, बहुत ही हैवी सा फील होता है टेलगेट भी। दोस्तों अगर आप XUV700 का जो एक्स फाइव वेरिएंट है फाइव सीटर में मिलने वाला, उसका डिटेल रिव्यू देखना चाहते हैं तो आपको आई बटन पे जो इसकी लिंक मिल जाएगी। और ये था हमारा XUV700 का ए एक्स सेवन लग्जरी वेरिएंट का detail walk around and review. अगर आपको video थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो video को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आपका एक सब्सक्राइब मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। तो दोस्तों मिलते हैं नए video में नए कंटेंट के साथ में। Thanks for watching.